Hello and welcome friends, आप देख रहे हैं News World India का खास शो bollywood gupshup और आपके साथ आपकी होस्ट और दोस्त मैं हूं पारुल त्यागी। आपके एंटरटेनमेंट में लगने वाला है तड़का, तो हो जाइए तैयार देखने के लिए सलमान की Ex GirlFriend सोमी ने क्या खुलासा कर दिया है, कंगना पर क्यों दर्ज हो गई है FIR, Sooryavanshi की रिलीज डेट को लेकर क्या है नया अपडेट, Nimrat Kaur के बर्थडे पर बताएंगे उनकी कई दिलचस्प बातें और शहनाज आखिर Canada में कर क्या रही हैं। तो चलिए करते हैं शुरुआत। बॉलीवुड के सुपरस्टार Salman Khan की Ex GirlFriend SOMI ALI एक बार फिर से चर्चा में आ गई हैं। नब्बे के दशक में Salman Khan और एक्ट्रेस SOMI ALI के अफेयर की चर्चा हर तरफ रहती थी, लेकिन फिर दोनों का रिश्ता टूट गया था। अब SOMI ALI ने नो मोर टीयर्स नाम से एनजीओ चलाती है और हाल ही में उन्होंने ऐसा खुलासा किया है जिसे सुनकर सभी हैरान हो गए हैं। दरअसल SOMI ALI ने बताया कि जब वो पाँच और नौ साल की थी तब उनका यौन शोषण हुआ था और चौदह साल की उम्र में उनका रेप भी किया गया था। बता दें कि साल दो हज़ार सात में सोमी ने नो मोर टीयर्स नाम की एक संस्था की शुरुआत की थी जो घरेलू हिंसा के शिकार महिलाओं की मदद करती है। पिछले चौदह सालों में उनकी संस्था ने हजारों महिलाओं, पुरुषों और बच्चों के चेहरे पर मुस्कान लाने का काम किया है। चौदह जनवरी को कंगना रनौत ने film Manikarnika returns the legend of Giddha नामक फिल्म बनाने का ऐलान किया था। इसके अगले ही दिन किताब Giddha the warrior queen of Kashmir के लेखक आशीष कौल ने कंगना रनौत पर उनकी कहानी को चुराने और उन पर कॉपीराइट के उल्लंघन का इल्जाम लगाया था और कंगना और फिल्म के मेकर्स को एक कानूनी नोटिस भी भेज दिया था। लेकिन अब आशीष कौल ने मुंबई के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में के निर्देश पर कंगना रनौत, उनके भाई अक्षत रनौत और रंगोली रनौत और फिल्म के निर्माता कमल जैन के खिलाफ पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज कराई है। पुलिस ने चारों के खिलाफ कॉपीराइट एक्ट और धोखाधड़ी की तमाम धाराओं में मामला भी दर्ज कर लिया है। बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार और कैटरीना कैफ स्टारर रोहित शेट्टी की फिल्म Sooryavanshi की रिलीज डेट को लेकर एक बड़ी जानकारी सामने आई है। खबर है कि कोरोना काल के समय लंबे समय तक फिल्म का इंतजार कर रहे फैंस अब जल्दी इसे सिनेमाघरों में देख पाएंगे। फिल्म की रिलीज डेट तय हो चुकी है और रोहित शेट्टी जल्द ही इसका ऑफिशियल ऐलान भी करने वाले हैं। जी हां, फिल्म को तीस अप्रैल को रिलीज किया जाएगा, लेकिन इस बात का ऑफिशियल ऐलान कल किया जाएगा। बॉलीवुड एक्ट्रेस Nimrat Kaur आज अपना बर्थडे मना रही हैं। Nimrat Kaur बॉलीवुड की बेहतरीन अदाकाराओं में से एक मानी जाती हैं। लंच बॉक्स और एयरलिफ्ट जैसी हिंदी फिल्मों से उन्होंने बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाई और अपनी एक्टिंग का लोहा भी मनवाया है। रिपोर्ट्स की माने तो फिल्मों में आने से पहले निमरत ने सत्ताईस से तीस फिल्मों को ठुकरा दिया था। दरअसल वो अच्छी फिल्में करना चाहती थी। Nimrat Kaur राजस्थान के पिलाने की रहने वाली हैं। फिल्मों में दमदार एक्टिंग के अलावा Nimrat Kaur Indian cricket team के कोच रवि शास्त्री से अफेयर को लेकर भी खूब सुर्खियों में रही थी। हालांकि उन्होंने इस खबरों को महज अफवाह ही बताया था। बिग बॉस 13 से लोकप्रियता हासिल करने वाली SHEHNAZ GILL इन दिनों Canada में अपनी नई पंजाबी फिल्म Haushla rakh की शूटिंग कर रही हैं। अब उन्होंने Diljit Dosanjh के साथ शूट भी करना शुरू कर दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर फोटो शेयर कर इस बात की जानकारी दी है। साथ ही फैंस से एक सवाल भी पूछा है। इन फोटोज में शहनाज और दिलजीत एक दूसरे की बाहों में हैं और एक दूसरे को निहार रहे हैं। इसके कैप्शन में शहनाज ने लिखा, एक्साइटेड, शूट मोड ऑन, Haushla rakh. दिलजीत ने भी ट्विटर पर शहनाज के साथ फोटो शेयर की है और लिखा है, Haushla rakh इस दशहरा 15 अक्टूबर 2021। Bollywood Gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.